चावल के आटे में ये चीज़ें मिलाकर यदि आप लगा लेते हैं तो चेहरे पे आता है गजब का निखार। स्किन यदि डल हो गई है, चेहरे पर पिगमेंटेशन है, हाइपर पिगमेंटेशन है, झाइयाँ, काले निशान या फिर धूप में जाने से आपकी स्किन डल हो गई है, सन टेनिंग हो गई है, पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम है या फिर बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स है, ब्लैक हेड्स है, स्किन पर बिल्कुल ग्लो नहीं रहता है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी सूखी बेजान हो गई है, तो आप ये फेस पैक बनाकर यदि वीक में 2 से 3 बार यदि लगा लेते हैं तो चेहरे पे आता है इंस्टेंट ग्लो और स्किन एकदम ब्राइटनिंग और ग्लो करने लग जाती है। चाहे स्किन सांवली हो चाहे गोरी हो, स्किन को हेल्दी बनाने के लिए हमें स्किन केयर ज़रूर करना चाहिए। तो इसके लिए आपको लेना है 1 चम्मच chawal ka aata, राइस फ्लोर। चावल को आप मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड करके इसका पाउडर बना सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो चावल में होता है एंटी एजिंग। ये हमारी स्किन से यदि आपकी स्किन समय से पहले लटक गई है, लूज़ हो गई है या फिर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा फाइन लाइंस, रिंकल दिखने लगे हैं, स्किन पर ग्लो नहीं रहता, तो chawal ka aata एंटी एजिंग का वर्क करता है। कोरियन में भी लोग चावल का यूज़ करके अपनी स्किन केयर करते हैं। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है बेसन, ग्राम फ्लोर, जिनके हम पकोड़े बनाते हैं वो वाला बेसन आपको ऐड करना है। बेसन हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, चेहरे का मेल गंदगी को दूर कर देता है, स्किन पर इतना ग्लो लाता है ये बेसन। पुराने टाइम से ही लोग इसका यूज़ करते हैं। यदि आप भी सही तरीके से इसका यूज़ कर लेते हैं तो चेहरे पर बहुत अच्छा ग्लो आता है और ये नेचुरल है, इसको किसी भी एज के लोग यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है फ्रेश एलोवेरा लीफ का जेल। एलोवेरा को पहले आपको अच्छे से धो लेना है। कट करने के बाद में उसका जो येलो येलो लिक्विड होता है उसको अच्छे से निकल जाए। उसके बाद में इसके जो कांटे होते हैं उनको साइड से कट करके इस तरह से आपको किसी भी फोक की हेल्प से इस तरह से निकाल सकते हैं। इसका जेल बहुत आसानी से निकल जाता है। और एलोवेरा जेल में हीलिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। ये हमारी स्किन से पिगमेंटेशन, झाइयाँ, काले निशानों को धीरे धीरे हल्का कर देते हैं और एलोवेरा हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाता है। स्किन यदि बहुत ज़्यादा रूखी सूखी बेजान रहती है तो चेहरे पर ये ग्लो लाता है, चमक लाता है। और इसमें हमारी स्किन पर यदि किसी चीज़ को अप्लाई करने से जो साइड इफ़ेक्ट होता है उसको दूर कर देता है, पिंपल एक्ने को भी दूर करता है। तो एलोवेरा जेल का ज़रूर यूज़ करना चाहिए, ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है टमाटर का रस, टमाटो जूस। टमाटर को पहले अच्छे से क्लीन कर ले, धो ले। धोने के बाद में आपको इसको हाफ कट करना है, इस तरह से इसका जूस निकाल लेना है। और टमाटर में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, विटामिन सी होता है, ये पिगमेंटेशन को दूर कर देता है। यदि आपकी नोज़ पर ब्लैक हेड्स हो जाते हैं तो इसको भी दूर करता है। और ये हमारी स्किन पर ग्लो लाता है, झाइयाँ, काले निशान को दूर करता है यदि आप इसका लगातार यूज़ करते हैं तो।
तो टमाटर हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जैसे कि हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होता है, ऐसे ही हमारी स्किन के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। तो टमाटर का जूस ऐड करने के बाद में जो इंग्रेडिएंट हम ऐड करेंगे वो है रो मिल्क, कच्चा दूध। कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन से मेल गंदगी को दूर करता है, स्किन को सॉफ्ट बनाता है, क्लिनजिंग का वर्क करता है और काले दाग धब्बों को भी दूर करता है। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और इसको टीनेजर्स भी यूज़ कर सकते हैं। और ये रेमेडी मेन वुमेन दोनों के लिए है और ये पूरी तरह से नेचुरल है। तो आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जिस तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ इसी तरह से आप इसको अच्छे से मिक्स कर ले। और इसको अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है, तो आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और इसको अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है, अपने फेस को पहले क्लीन करना है, अच्छे से वॉश कर ले। फेस को वॉश करने के बाद में आपको इसको अपने फेस पर अप्लाई करना है। जो चावल के छोटे छोटे पार्टिकल है वो नेचुरल स्क्रब का वर्क करेंगे। यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा खुरदरी हो जाती है तो ये स्किन को सॉफ्ट बनाता है। आप जो मार्केट वाला स्क्रब यूज़ करते हैं, यदि आप एक बार ये स्क्रब की तरह इसको यूज़ कर लेंगे तो आप मार्केट वाला स्क्रब भूल जाएंगे।
क्योंकि ये
नेचुरल है और हमारे घर का है और इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता और बिल्कुल फ्री का है क्योंकि हमारे किचन में रखा है इसीलिए। तो आसानी से आप भी ये फेस पैक का ज़रूर यूज़ करें, आपकी स्किन पर बहुत अच्छे से ये वर्क करता है। तो आपको इसको पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है और अप्लाई करने के बाद में आपको क्या करना है, अच्छे से अप्लाई करने के बाद में आप इसको नहाने से पहले अप्लाई करें ताकि आप इसको नेक पर भी अप्लाई कर सकें। तो इसको नहाने से पहले अप्लाई करें या फिर आप कोई भी पुराना कुर्ता पहनकर कोई भी पुराने कपड़े पहन लें, नहीं तो कपड़े भी गंदे हो जाते हैं। तो आप नेक पर भी ज़रूर अप्लाई कर लें। मैंने सिर्फ फेस पर ही अप्लाई किया है। तो इसको फेस पर अप्लाई करने के बाद में आपको इसको कम से कम 10 से 20 मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। जब 10 से 20 मिनट हो जाए तब आपको क्या करना है, रो मिल्क कच्चे दूध से अपने फेस को गीला कर लेना है या फिर आप नॉर्मल वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर कच्चे दूध या रोज़ वाटर, इन तीनों चीज़ में से आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अपने फेस को पहले गीला कर ले, इसके बाद में हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करना है, ज़्यादा हार्शली रब नहीं करना है। तो हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है, आंखों के आसपास, नोज़ के आसपास, बिल्कुल सर्कुलर मोशन में नीचे से ऊपर की ओर, जिस तरह से मैं मसाज कर रही हूँ।
इसी तरह से आप यदि मसाज करते हैं तो चेहरा एकदम सॉफ्ट और क्लीन हो जाएगा, जैसे कि आपने मार्केट से facial कराया हो। जो facial कराना नहीं चाहते, अपनी स्किन को हेल्दी रखना चाहते हैं, तो ये फेस पैक का ज़रूर यूज़ करें। अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई करने के बाद में अच्छे से मसाज करना है, कम से कम 10 से 15 मिनट तक इसी तरह से मसाज करें। और आंखों पे भी बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मसाज कर ले, ज़्यादा हार्शली नहीं रब करना है, रगड़ना नहीं है, तो हल्के हल्के हाथों का ही यूज़ करना है। इसके बाद में आपको क्या करना है, नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर लेना है। तो फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है नॉर्मल वाटर से, साबुन को नहीं अप्लाई करना है, साबुन का यूज़ नहीं करना है। अच्छे से फेस को वॉश करने के बाद में आप देखेंगे आपका फेस एकदम सॉफ्ट और क्लीन हो जाएगा। चेहरे का सारा मेल कालापन एक बार में ही दूर हो जाएगा, जो भी मेल होता है वो रिमूव हो जाएगा, स्किन ग्लो करने लगेगी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।